गाइस, कुछ समय पहले न्यूज़ आ रही थी कि T20 world cup से Subhman gill को रिलीज कर दिया गया है और भारत वापस लौटने के आदेश दिए गए हैं और तब से ही सोशल मीडिया पर लोग बोल रहे हैं कि rohit sharma और Subhman gill के बीच अनबन चल रही है, जिसके कारण उन्हें world cup टीम से रिलीज कर दिया गया है।
भारतीय टीम के इस फैसले के बाद दावा किया गया कि उन्हें अनुशासन तोड़ने की वजह से वापस भेजा जा रहा है।
वहीं कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि Subhman gill matches से ज्यादा अपने पर्सनल वर्क को प्रायोरिटी दे रहे हैं। वो ना तो टीम के साथ ट्रेवल करते हैं और ना ही टीम के साथ टाइम स्पेंड करते हैं और इसके चलते ही उनको world cup टीम 2024 से रिलीज कर दिया गया है।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गिल टीम से दूर रहकर समय बिता रहे थे और अपने साइड बिजनेस में बिजी थे, इसलिए बीसीसीआई ने उन पर एक्शन लिया।
और अगर आपका भी ऐसा ही मानना है तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है। Subhman gill को world cup टीम से रिलीज करने के पीछे कुछ और वजह है और वो वजह क्या है, आइए आपको हम इस वीडियो में बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से facty knowledge की वीडियोस पर स्वागत है। गाइस, T20 World Cup 2024 में Subhman gill को रिलीज किए जाने के बाद से लगातार सोशल मीडिया पर कई तरह के सवाल सामने आ रहे हैं और इससे बहुत से लोगों को कंफ्यूजन हो रही है, लेकिन इस सबके पीछे की वजह कुछ और ही है और Subhman gill अकेले को इस टीम से बाहर नहीं किया गया है। तो आइए जानते हैं आखिर इस सबके पीछे की वजह क्या है। गाइस, दरअसल Subhman gill को T20 World Cup 2024 के लिए भारतीय टीम के साथ रिजर्व खिलाड़ी के रूप में जोड़ा गया था। वहीं पिछले काफी समय से उनकी उंगली में चोट लगी हुई थी। दरअसल आईपीएल 2024 के दौरान उनकी दाईं तर्जनी उंगली में चोट लग गई थी और उन्हें इस चोट से उभरने के लिए सर्जरी की आवश्यकता है या नहीं, ये उनको जल्दी ही एनसीए की मेडिकल टीम बताने वाली है। और आपको बता दें कि T20 World Cup 2024 के लिए Subhman gill के साथ आवेश खान, रिंकू सिंह और खलील अहमद को भी रिजर्व खिलाड़ी के तौर पर टीम में शामिल किया गया था, लेकिन सुपर एट मुकाबलों से पहले गिल और आवेश को रिलीज कर दिया गया है, जबकि रिंकू सिंह और खलील अभी भी टीम के साथ ही हैं। गाइस, ऐसे में आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी अमेजिंग facts के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।